इस वीडियो के माध्यम से हम जोग्राफिक के स्रीज को आगे बढ़ाते हैं अभी हमारा चरह है लुसेंट उसमें हम जोग्राफिक के आज यह हमारा क्या है एक्सेसाइज फाइब अक्छांस और देसांतर इसे पहले मैंने हर सब्जेक्ट का अलग लेशन लेशन का वीडियो अस्थान की कोनी ये दूरी क्या कहलाती है तो उसे क्या कहा जाते है अक्छांस कहा जाते है नाम से इकलियर है भूमी और मध्धी मतलब होता है बीच भूमी के मध्धी से जो रेखा गया हो उसे हम क्या केते हैं भूमधी रेखा यहां से एक्वेटर भी कहा जाता है तिन ल क्यों होता हूं से क्उनक ollσे में से कौन सा विर्धी भीधि होता है great circle थो ग्रेट शर्किल सब से बड़ा क्या होते हैं भूमेदि सागर के िंद मोटा है सबसे जदिक होता है तो ऑष्चा के स्वोड़ी भूमदिए रखा ट्रॉपिक और स्वेट्र सने उपर उपर निम्न में से क्या है तो देनों और क्या नॉडर क्या है, नीचे क्या है सौथ है तो ही होगा तो सारे 23 रिगरी पर पर्लो else को सारे 23 श्री क्या है नॉर्थ उत्री और अगर ट्रापिक ऑप कॉपिक और न भोले या मकड्र रेखा है तो धाक्षिन में होगा दुर्भों की तरफ जाने पर रेहतां कहीं के तुछ प्रकृते ही होती है तो जो determके तरफ जायेंगे तो क्या होगा वह घथताचलागा सबसे अधिक ब्यास होता है भुमधी रेखा पर मिन्स बीच में nekst time को समय लित करना है इसको मिलाना है तो अभि मैंने बताया कि भुमधी रेखा जो होता है वह होते कहां पे zero degree होगा करक रेखा होता है North में North मिन्स उत्तर सारे 23 degree मकर रेखाओ का डख्षीन सारे 23 टिग्री यह रहा आर्क्रिक होता है उपर में तो आर्क टीक भी तनौर्थ कर दीजिए और अंटार्क्रिक बीर्थ क्या होता है और यह रहा हमारा इसका आंसर तो अगर हम ऐसे मिलाएंगे तो क्या हो जाएगा इसका भी सही आंसर है तो आप इसको क्या कर लोगे यह पुड़ा को आपको याद रहना चाहिए आपर स्कीन सोट ले लो हो सके तो बार बार देखो के तो यादी हो जाएगा वची देखो समझ लो याद करना बहुत असान है जैसे कि मालूब यह आर्थ है बीच से जो लाइन गुजरा वह होता है जीरो डि आपको आए हमाल को घ्राफे चील क्योदल ब्रेशति हां ऑपचल ब्लाफा पता है जी अब सब्सक्राy father us the profile क्या कहेंगे आर्क्टिक भी होता है तो कंसेप्ट क्लियर हो गया होगा उमीद करते हैं नक्स्ट आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट हमारा एक डिग्री अक्षांस की दूरी निम्न में से किसके बड़ावर होती है तो वह होता है एक सो एक ग्यारा किलो मिटर बहुत इंपोर्टे बस एक्वेटर ही यह कैसा है जो बिर्थवी को दो भाग में डिवाइड करता है तो हमारा अंसर क्या हो जाएगा डी फिर है मकर रेखा अथवा सारे तेस्टिक्री दक्षी नक्षांस बिर्थ देखो मकर रेखा और यह दोनों सेमी हुआ बिर्थ निम्नलिखित में से कहां कन्ट्री का डेश है तो वहां से होकर गुजरते हैं कि कौन Сा कंटिनेंट है जिससे होकर तीनों रेखा' मिन्स कर्क रेखा तो कौन सा हो जाएगा अफ्रीका सा अपको पूंख्या नेक्स्ट है वह कालिपनिक रेखा जो पिरथवी को दो भागों में बाटती है क्या कहलाती है तो भुमद्य रेखा भुमद्य रेखा या एक्वेटर नेक्स्ट छियासा टी टू वन वै टू दक्षिनी एक छांस दिया गया तो क्या हो जाएगा अंटार्क्टिक अगर यह उत्री रहता तो हम आर्टिक करते हैं फिर दो धुर्बों को जोडने वाली उत कालपनिक रेखा जो भुमद्य रेखा को संकून पर पर्दिश्चहदित करती है क्या कहलाती है तो उसे हम ऑन्ले वारत है तो यह तो गए एक्विटर और यहां से जो नंटी काट दे वह क्या कहलाता है देसान्थर नेक्स्ट है दो देसांतर रेखाओं के बीच की दूरी निम्न में से किस नाम से जानी जाती है तो क्या का जाती है तो उसको गोरे का जाता है गोरे एक देसांतर से दूसरे देसांतर के बीच समय अंतराल होता है जिसे एक देसांतर से दूसरे देसांतर तक का जो समय अंतराल होता है वह होता है चाड़ मिनिट का है यह आप से पूछा जा सकता है कितने अंतराल का चाड़ मिनिट का होता है फिर वह अक्छांस रेखा जिस पर सदेव दिन और रात की अवधी समान होती है देखो दिन और रात की अवधी समान होती है वह होता है भूमधी रेखा पर और इस होता है equinox next है निमनलखित में से कौन सुमेलित नहीं है तो करक रेखा 23 साड़ 23 तिखी नॉर्थ सही है मकर रेखा इस्था में यह भी सही है ऐंटार्क्टिक यह भी सही है परदहान यह मिट्थर गलत है ठीक ना यह होता है जीरो तो इसमें ये गलत है और सारा हम पढ़ देते हैं जो सब सही है किसी भी अस्थान की ग्रीन वीच रेखा से कौण ये दूरी को उस्थान का देसांतर कहा जाता है अच्छा ग्रीन वीच कहा पर है इंग्लेंड मेश प्राइम मेरीडियन भी कहा जाता है याद रहिएगा फिर ह पर देसांता रेखां की बीच कुद्री कितना होता है एक ग्यार एक एक जाद रखेगा तो दिक्कत नहीं होगा नेक्स्ट हमारा इनमें से कौन सा आसत्या है तो विश्वत रेखां से धुरूँ की और जाने वाली अक्षांस रेखां के बीच की आंसिक रूप से बिर्दी हो होती जाती है क्योंकि फैलता चला जाता है फिर किसी भी अस्थान की प्रधान युग मोत्तर के कुनी दूरी को उस अस्थान का अक्षांस कहते हैं नहीं उसे देसांतर का जाते यह गलत हो गया अंदर हमारा क्या होगा भी फिर विश्वत रेखा एक ब्रिहद बिरित है सही है देखो ब्रिहद ब्रित का मतलब है ब्रित तो है सबसे वड़ा ब्रित होता है वह एक मिन्स एक्वेटर भूमती रेखा सभी देसांतर रेखाएं ब्रिहद होती है तहां सही है सभी देसांतर रेखाएं क्या होती है ब्रिहद होती है फिर है दो अक्छांस रेखाओं के बीच की दूरी लगबग कितनी होती है तो 111 किलो मीटर हम भी पढ़े है निस्टे एक डिगरी देसांतर की सरवाधिक दूरी कहां पर होती है तो वो होती है विशुवत रेखा पर कुल अक्छांसों की संख्यां कितनी है कुल अक्छांसों की संख्यां 180 है कितनी है 180 देसांतरों की कुल संख्यां कितनी है तो द्यसांतरों की किल संख्या है । तेन सो साथ है याद रखेगा कितनी है । तो यह आपसे प्रस्ट कथ में पूँछ दिया जाएगा उस में देंका कि अक्छांस है ।ह एक सो आसी इसमें कंफ्यूज हो नेक्स्ट है बिस्वत रेखा के समानतर काल्पनिक रेखाएं क्या कहलाती है तो कहलाती है अक्षांस रेखाएं क्या कहलाती है प्रिथिवी के उत्री धुर्व एवं दक्षनी धुर्व को मिलाने वाली रेखा क्या कहलाती है उसे हम कहते हैं देसांतर रेखाएं देसांतर र कि प्रधान मद्ध्यान रेखा किस अस्थान से होकर गुजरती है यह कहां से ग्रिन विच ग्रीन बीच लैंट से ने ग्रीन विच रेखा सितातपड़ी है क्या थ prophecy घ्डिग डिश कि फिर न मकर रेखा निम्न में से किस देश से होकर नहीं गुजरता है। तो ये मकरर फिरिपन्स से होकह नहीं गुजरता है। पिरत्रभी एक घॉर्ब göz कता गूंअधर घॉम लेती है। बहुत important person4 पुचा जाता है। छुमता है सिरे दक्षिनी धूर्ब का अक्षाओंस कितना है नबे डिग्री नबे डिंदे नेक्स्ट् तो हमारा थेकाब गुद्रेख नुद्रिक्मे स्थीत डिग्री तरुर मंत do works और रहेका जिरो डिग्री यह lattice तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा ये फिर नेक्स्ट यह दिया गया है कि प्छी मेलिद करना है तो जो आता है पहले उसी से कि देखे हैं अन्तरास्ति या त्रिथी रेखा होता है जीरो डिग्री 170 दिगडी देश अंतर विश्वत रेखा होता है जीरो डिगडी अक्छांस और हांटक्र्क div3 नीचे में उत्तिर । और होगे हमारा कां पे उत्थर इक कृतरी की एक करद छाइब तो यह हमारा सौही नेक्सट है कि दो अस्थानों के देशांत्रों में एक Division क्यों कि अंतर करना नहीं तो बहुत देश से होकर कर ख्रेका नहीं गुजरता है तो भरत पर करना तरे में भूह दरतर अधिक्तम है तो तीसी स्थग्री नौर्थ से चालिस स्थेरे नुच कि बाड़े में ga NUE-Likhin Yoga से कौन सा क embraced सही है क्या है क्या है क्या करता है एक दुसरे को लंबत काćता है निमन लिखित में इसे विचार करना आ है दो सागरो के ओपर लगबाग 30 डिगरी से 35 डिगरी नॉर्थ और दच शिटी अक्ण्स पर विध्यमान दो कटी बंदों में प्रतेख हार्स अक्षान्स कहलाता है तो यह सही है और हार्स अक्षान्स Нिम्न दाव कटी बंदे नहीं अंसर क्या हो जाएगा एक सही है नेक्स्ट निम्न लिखित नगरों में से कौन सा भुकम पड़ेखा के सरवाधिक निकट है सब से नजदी कौन सा है सिंगापूर सिंगापूरक के देश interesting factors कि जब कोई Arctic continent पर जाएगा तो ऐसा भी प्रस्द ऐस में पूछा गया तो आप कौनसे country पे पहले जाऊगे कौन से country अटिक लगाते हैं पर आप मैं पता चिली जो है वह सब से नजदीक होता है ठीक ना तो वह भी प्रस्ट रियाद रखना तो इस का अंसर के हो जाए का डी एक दो तीन चाथ तो यह था इस वीडियो का हिंड अगर आप इस वीडियो से कुछ चेखने को मिला होगा तो लाइक किजिए और कमें करके बताइए और अगर पसंद नहीं आ झाल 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 झाल